Nagpur लोहमार्ग पुलिस ने असम तक पीछा करते हुए तीन चोरों को धर दबोचा है। दुर्ग से Nagpur की ओर आ रही ट्रेन में तीन चोरों ने करीब चौदह लाख से अधिक सोने चांदी और हीरो के गहने चुराए, जिसमें नौ लाख के सिर्फ हीरे ही थे, लेकिन गहनों में से सोना निकालने के चक्कर में चोरों ने सभी हीरो का क्रिस्टल तोड़ दिया। हालांकि मामले की जांच करते हुए Nagpur लोहमार्ग पुलिस ने असम तक आरोपियों का पीछा कर तीनों आरोपियों को धर दबोचा। Nagpur लोहमार्ग पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक पकड़े गए आरोपियों के नाम नयनमुखी मेधी, दीपज्योति मेधी और संजू रामनारायण राय बताए जा रहे हैं। नयनमुखी और दीपज्योति दोनों सगे भाई हैं। तीनों डाबका नौगांव असम निवासी बताए जा रहे हैं। आरोपियों के पास से 11 लाख के करीब का माल बरामद किया गया है। आरोपियों ने 10 अगस्त को गीतांजलि एक्सप्रेस की एसीबी दो कोच में दो महिला यात्रियों का सामान चुरा लिया था, जिसमें लाखों के गहने थे। तीनों आरोपी भी इसी कोच में रिजर्वेशन टिकट पर दुर्ग से गोंदिया का सफर कर रहे थे। मामला दर्ज होते ही GRP के एसपी एम राजकुमार ने क्राइम ब्रांच को काम पर लगा दिया और जांच शुरू हुई। ऐसे में महिला यात्रियों द्वारा दिए गए बयान और आरोपियों की पहचान आधार पर दुर्ग, रायपुर और गोंदिया स्टेशनों की सीसीटीवी रिकॉर्डिंग से तीन संदिग्धों का पता चला, जबकि गोंदिया तक टिकट बनाकर आरोपियों ने पटरी पार करने का पता चला। आरोपियों की पहचान पुख्ता हो गई, क्योंकि एसी क्लास में सफर करने वाला यात्री पटरी पार करके कैसे जाना चाहेगा। आरोपी गोंदिया से Nagpur बस से आए और एक लॉज में रुके। यहां से अन्य जगह भी तीनों के जाने की जानकारी है, जहां गुवाहाटी फ्लाइट से जाने के कारण उन्होंने हीरो को क्रिस्टल समझकर टुकड़े-टुकड़े कर दिए, जिन्हें Nagpur लोहमार्ग पुलिस ने आखिरकार असम में धर दबोचा।